आखिरी समय में चिराग पासवान को भाजपा ने NDA में शामिल करा करके अपनी डूबती नैया को बचा लिया है। जी बिल्कुल, जो राजनीतिक विश्लेषक हैं उनका मानना है चिराग पासवान आखिरी समय में NDA में शामिल होकर के गोपालगंज में जो जीत हुई है भाजपा की, वो जीत चिराग पासवान की है। वो पासवान वोटर को भाजपा को वोट देने के लिए मना लिए। जिस तरीके से NDA में आखिरी समय में चुनाव प्रचार करने के लिए चिराग पासवान मोकामा और गोपालगंज दोनों जगह गए थे। मोकामा में अनंत सिंह एक तरफा उनकी पत्नी नीलम देवी जीत गई, लेकिन गोपालगंज में कड़ी टक्कर जो देखने को मिल रही थी राजद और भाजपा के बीच में, और आखिरी आखिरी में भाजपा वहां से जीत दर्ज करती है। तो इसका पूरा का पूरा श्रेय चिराग पासवान को जाता है, क्योंकि जिस तरीके से कड़ी टक्कर लगातार फाइट देते हुए राजद नजर आ रही थी। वहीं मोकामा में अगर बात करें तो अनंत सिंह की पत्नी नीलम देवी जीती है, वहां भी अच्छा खासा पासवान वोटर था, लेकिन वहां पासवान फैक्टर काम नहीं आया। लेकिन गोपालगंज में जो चिराग पासवान ने बीजेपी की डूबती नैया को बचाया है, पूरा जो श्रेय है चिराग पासवान को जाता है। और आखिरी समय में क्या पासा पलटा है इसकी भी बात हम चर्चा करेंगे। आपको बता दें कि चिराग पासवान आखिरी समय में NDA में शामिल होते हैं और गोपालगंज में जाकर के पूरा हवा बनाते हैं और चिराग पासवान बीजेपी के लिए मैदान में उतरते हैं और भाजपा को बड़ी जीत दिला दी। आपको बता दें कि अगर चिराग पासवान बीजेपी के लिए मैदान में नहीं उतरे होते तो भाजपा का क्या होता। सियासी जानकार मान रहे हैं कि चिराग अगर बीजेपी के साथ नहीं होते तो फिर भाजपा की नैया डूबना तय थी। आंकड़े इसकी गवाही देते हैं। गोपालगंज जैसी परंपरागत सीट पर बीजेपी अगर लगभग 2000 वोट से जीती है तो उसका श्रेय चिराग पासवान को जाता है। गोपालगंज सीट पर पासवान जाति के वोटरों की तादाद 8000 से ज़्यादा बताई जाती है। पासवान जाति के वोटर चुनाव प्रचार से शुरुआती दौर में राजद उम्मीदवार के पक्ष में बताए जा रहे थे, लेकिन चुनाव के आखिरी मौके पर आखिरी दौर में चिराग पासवान के गोपालगंज में रोड शो ने माहौल बदल दिया। गोपालगंज के वरीय पत्रकार जो कई लोग हैं उनका मानना है कि अगर पासवान जाति के वोटरों ने भाजपा का साथ नहीं दिया होता तो भाजपा उम्मीदवार की तय हार तय मानी जा रही थी। बीजेपी के रणनीतिकार इस बात से भी खुश हैं कि मोकामा जैसे सीट पर उसे लगभग तिरसठ हजार वोट आए। मोकामा ऐसी सीट जहां से बीजेपी कम से कम 30 साल से चुनाव ही नहीं लड़ी थी। बीजेपी हमेशा अपने गठबंधन के सहयोगी पार्टी को मोकामा सीट देती रही है। पहले दफे चुनाव लड़ी बीजेपी तिरसठ हजार वोट ले पाना अपनी उपलब्धि मान रही है, लेकिन इससे भी चिराग पासवान ने बड़ा रोल निभाया। तो देखिए दोनों सीटों पर चिराग पासवान ने बड़ा रोल निभाया है। दरअसल मोकामा में जब चुनाव प्रचार आखिरी दौर में था तो चिराग पासवान ने वहां रोड शो किया। चिराग के रोड शो में उमड़ी भीड़ ने ही माहौल बदला। मोकामा में पहले से ही लोजपा की अच्छी पकड़ रही है। पिछले विधानसभा चुनाव में भी चिराग ने अपने दम पर उम्मीदवार खड़ा किया था, उसे तेरह हजार से ज़्यादा वोट आए थे। मोकामा में पासवान जाति के वोटरों की संख्या 12 से पंद्रह हजार के बीच अब बताई जाती है। वहीं देखिए, मोकामा के लोगों के मुताबिक चिराग पासवान के रोड शो के बाद पासवान जाति के वोटरों ने सड़क पर ऐलान करना शुरू कर दिया था कि बीजेपी को वोट देंगे। इसके बाद दूसरे तबके के लोगों को लगा कि बीजेपी रेस में है, लिहाजा दूसरी जाति का वोट भी भाजपा से जुड़ता गया। तभी तिरसठ हजार एक बड़ा जो आंकड़ा है वो सोनम देवी के पक्ष में यानी कि भाजपा के पक्ष में आने में सफल हो पाया। वहीं अगर हम बात करें गठबंधन बीजेपी के लिए ये क्यों जरूरी था, चिराग पासवान को आखिरी ऐन मौके पर NDA में शामिल क्यों कराना पड़ा और पशुपति पारस जो उनके चाचा हैं उनको भाव क्यों नहीं दिया गया। इस चुनाव में बीजेपी को ये मैसेज गया कि अगर बिहार फतह करना है तो दूसरी पार्टियों से गठबंधन करना होगा, लेकिन ऐसी एक दो पार्टियां हैं जो भाजपा के साथ तालमेल कर सकती हैं। नीतीश और तेजस्वी पहले से ही सात पार्टियों का महागठबंधन बनाकर बैठे हैं। इसमें जेडीयू, राजद, कांग्रेस, हम, माले सिपाही और सीपीएम शामिल हैं। ये तमाम पार्टियां ऐसी हैं जो बीजेपी के साथ नहीं जाएंगी। ऐसे में कुछ जनाधार वाली दो ही पार्टियां बच रही हैं जिसमें बीजेपी गठबंधन कर सकती है। इसमें एक लोजपा रामविलास है जिसके अध्यक्ष चिराग पासवान हैं और ऐसे में देखिए उन्होंने चिराग पासवान से गठबंधन किया और चिराग पासवान ने बहुत बड़ा आंकड़ा जो है ना कहें लेकिन छोटे आंकड़े से गोपालगंज में जो जीत दिलाई इसका श्रेय चिराग पासवान को जाता है। अब देखिए जो बातें सामने आ रही है कि चिराग पासवान के NDA में शामिल होने से मोदी कैबिनेट से उनके चाचा पारस को बाहर किया जाएगा और चिराग पासवान को केंद्र में मंत्री बनाया जाएगा, मोदी कैबिनेट में शामिल कराया जाएगा। ये बातें बीते दिनों से लगातार चर्चा में है और अब और मुखर होकर के बातें चलने लगी है। जिस तरीके से गोपालगंज में चिराग पासवान के अंतिम दिन प्रचार करने से गोपालगंज के जो तमाम पासवान वोटर हैं उन्होंने भाजपा को वोट दिया है। ऐसे में देखिए अब बीजेपी ने एक बार फिर उन्हें चुनाव प्रचार के लिए नहीं कहा पशुपति पारस को। दिल्ली में बैठे भाजपा के दिग्गज चिराग पासवान को प्रचार करने के लिए मनाते रहे, लेकिन जो लोजपा रामविलास के जो सूत्र उनके मुताबिक खुद अमित शाह के कई दफे चिराग पासवान को फोन आया था। उसके बाद चिराग पासवान दोनों जगह चुनाव प्रचार करने के लिए रेडी हुए। ऐसे में सवाल उठ रहा है कि भाजपा अब कितने दिनों तक पशुपति कुमार पारस को मंत्री बनाकर रखेगी, लेकिन आप बातें जो सामने आ रही है अब पशुपति पारस को केंद्र में मंत्री भाजपा नहीं बना करके रख सकती है। अब चिराग पासवान को भाजपा आगे करेगी। भाजपा ने जो गलती की थी उसको अब सुधार करने की कोशिश लगातार कर रही है।